RBS degree college Meja Khas online platform पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B S C A G third semester जो है, जो हमारा Wind Erosion होता है, उस टॉपिक के विषय में हम आपको जो है अध्ययन करवाएंगे। ठीक है, आइए जो हमारा टॉपिक है उसको हम जो है आपको स्क्रीन, स्क्रीन पर जो है समझाते हैं। ठीक है, आइए जो हमारा वायवीय मृदा क्षरण है वो जो है, जो वायु के द्वारा जो है क्षरण होता है उसके विषय में सारी बातें जो है, आ, क्या कहते हैं दर्शाई गई हैं। ठीक है, इस टॉपिक में जो है हम यही चीज़ का जो है अध्ययन करवाएंगे। ठीक है छात्रों, आइए हम आपको बतलाते हैं जो हमारा वायवीय मृदा क्षरण है, Wind Erosion, इसका जो है क्या कहते हैं B S C A G third semester basic fundamental of soil and water conservation के अंतर्गत जो है, जो हमारा टॉपिक है जो है wind erosion, mechanism of wind erosion, types of soil movement, principle of wind erosion control and its control measures जो है, इस टॉपिक का जो मेन पॉइंट है हम इस चीज को जो है स्टडी आपको जो है बच्चों करवाएंगे। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। जो हमारा Wind Erosion है इसको जो है परिभाषित हम कर रहे हैं जो है वो हम आपको बतला रहे हैं कि वायु अपरदन मिट्टी को एक स्थान से हटाकर दूसरे स्थान पर जमा करके भूमि और प्राकृतिक वनस्पति को नुकसान पहुंचाता है, उसे हम वायु, अ, अपरदन कहते हैं। जो इसका मुख्य तंत्र होता है वो पवन है जो है, ठीक है, वायु जिसे कहा जाता है। और क्या कहते हैं जो हमारी, अ, सॉइल का जो ऊपर का सरफेस है जो है, अगर वो वायु के द्वारा जो है अगर वहाँ पे अपरदन हो रहा है, इरोजन हो रहा है, तो हमारी जो उपजाऊ मिट्टी है जो है वो जो है क्या कहते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर जमा अगर होता है तो वहाँ का जो, अ, प्लॉट है जो है, जो खेत हमारा है जो है वो जो है उपजाऊ वहाँ की जो है धीरे धीरे जो है कम होती चली जाती है, जिससे जो है हमारे फसल के उत्पादन में जो है बहुत कमी आती है छात्रों। ठीक है, आगे चलते हैं। रेत और गंदगी फैलाकर कटाव पैदा कर रही हैं। समय के साथ चट्टानों पर ढीली रेत के सभी प्रभावों के कारण चट्टानें उखड़ने लगती हैं और नष्ट होने लगती हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों कि जब, आ, किसी भी चट्टान पे जो है अगर वायु का वेग अगर सबसे ज़्यादा है जो है, तो वहाँ पे जो बड़े-बड़े चट्टानें होती हैं वो धीरे-धीरे कट के जो है क्या कहते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाती हैं, जिससे वायु अपरदन सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, आगे चलते हैं।
मैकेनिज्म ऑफ Wind Erosion, हवा के कटाव के यांत्रिकी। सतह का रेंगना हवा के कटाव की घटना में 0.5 मिलीमीटर से 2 मिलीमीटर व्यास तक के बड़े कण मिट्टी की सतह पर, अ, लुढ़क जाते हैं। इससे वे अन्य कणों को टकराते हैं और उखड़ जाते हैं। सतही रेंगने वाली हवा के कटाव के परिणाम स्वरूप बड़े कण केवल कुछ ही मीटर तक आगे बढ़ते हैं। मतलब कहने करती है छात्रों जो है कि जो हमारा, अ, हवा के कटाव से जो यांत्रिकी, अ, परिवर्तन होता है, तो जो हमारे मिट्टी के कण जो बड़े होते हैं वो हवा के वेग जितनी भी तेज रहती है उसमें वो कुछ ही दूरी जो है तय करते हैं और उसके बाद जैसे ही कण जो है छोटे होते हैं उनका जो है दूरी धीरे-धीरे बढ़ता जाता है और वहाँ पे वायु अपरदन सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। शुष्क आर्द्र शुष्क क्षेत्रों में जहाँ पर तापक्रम ऊंचे रहते हैं वायु का वेग अधिक होता है और भूमि और मोटे कणों वाली होती हैं। भूमि के अंदर कार्बनिक पदार्थ का अभाव होता है तथा जिन क्षेत्रों में मृदा पर वन, अ, वनस्पतिक आवरण नहीं पाया जाता है वायु के द्वारा मृदा का क्षरण अधिक होता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर जहाँ पे अगर आवरण, अगर वनस्पतिक आवरण अगर वहाँ पे नहीं है, अगर वो सरफेस अगर खुला हुआ है, ओपन है जो है, तो वहाँ पे अगर जब वेग अगर वायु तेजी से चलता है तो वहाँ पे जो है क्या कहते हैं वायु अपरदन सबसे ज़्यादा प्रभावी जो है अपना प्रभाव दिखाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। वायु द्वारा मृदा क्षरण की प्रवृत्ति, ठीक है, nature of soil erosion due to in. मृदा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करने की क्षमता वायु के वेग पर निर्भर करती है। मतलब जो हमारी क्या कहते हैं मृदा है वो एक स्थान से अगर दूसरे स्थान पर अगर स्थानांतरित हो रही है तो वहाँ पे जो है जो वेग का जो एक स्पीड है, जो एक तीव्र गति है जो है वो सबसे ज़्यादा वहाँ पे प्रभावशाली होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। वायु के अधिक वेग अधिक मिट्टी को एक स्थान से दूसरे स्थान को ले जाता है। वायु का वेग जब कम होना प्रारंभ होता है तो मृदा के कण उन्हीं स्थानों पर छूटना प्रारंभ हो जाते हैं और भारी कण पहले छोड़ जाते हैं और हल्के कण जहां पर वायु वेग धीमी अथवा मंद होता है वहां छोड़ जाते हैं। ठीक है, वायु द्वारा मृदा कटाव में तीन क्रियाएं होती हैं।
ठीक है, मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा वायु अपरदन होता है वहाँ पे मिट्टी के जो बड़े कण होते हैं वो कुछ ही दूरी पर वायु जो है छोड़ देता है, और जब वो वहाँ पे जो छोटे कण होते हैं उन्हें जब वहाँ पे वायु जो धीमी और मंद गति लेता है तो छोटे कणों को वहाँ छोड़ जाती है जो है। ठीक है, आगे जो है इसे परिवर्तित जो वायु का अपरदन होता है इसमें तीन क्रियाएं पाई जाती हैं छात्रों। ठीक है, जो हमारा पहला है सतह विस्पर्म सरफेस स्क्रेप, फिर दूसरा जो है उत्परिवर्तन साल्टेशन, फिर तीसरा जो है निलंबन सस्पेंशन। ये तीन जो क्रियाएं हैं वायु मृदा क्षरण में जो है सबसे ज़्यादा योगदान अपना आ, क्या कहते हैं प्रभाव डालते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। जो पहला हमारा है सतह विस्पर्ण जो है सरफेस स्क्रैप, भारत में वायवीय मृदा क्षरण के दृष्टिकोण से मृदा का पाँच से पच्चीस प्रतिशत भाग इस प्रकार से क्षरण से प्रभावित होता है कि बड़े कण जिनका आकार 0.5 से 1.0 मिलीमीटर तक होता है भूमि की सतह पर रेंग कर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है जो हमारा सतह विस्पर्म हो रहा है वहाँ पे जो है जो हमारे क्षरण की प्रक्रिया है वो वायु जब वहाँ पे तेज है जो है तो वहाँ के जो बड़े कण हैं वो छोटी जगह, मतलब जो वायु जो है बड़े कणों को जो है जब तेज वायु होता है तो वो कुछ ही दूरी पर छोड़ देता है, और जब वहाँ पे आ, क्या कहते हैं वायु अगर तेज और जहाँ पे ये धीमी गति जो है मतलब स्लो जो है अगर वायु जो है चल रही है तो वहाँ पे छोटे कणों को जो है स्थानांतरित कर देता है। ठीक है, इसकी मेन क्रिया ये है जो है। फिर आगे चलते हैं, दूसरा जो हमारा है उत्परिवर्तन जो है, जब हवा का सीधा दबाव मृदा के कणों पर पड़ता है तो मृदा कण अपने स्थान से ऊपर की ओर छिटकने लगते हैं और दूसरी जगह जाकर गिर जाते हैं। जिस स्थान पर कण गिरते हैं वहां से कणों को छिटक देते हैं। इस प्रकार से कण आगे बढ़ते रहते हैं। इस क्रिया द्वारा मुख्यतः 0.05 मिलीमीटर से 0.5 मिलीमीटर आकार वाले मृदा कण प्रभावित होते हैं। मृदा क्षरण के मृदा के भार के दृष्टिकोण से 50 से 75% भाग इस क्रिया द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारे हवा का जो दबाव होता है मिट्टी पे जो है वहाँ पे जो कण वहाँ से जो उठता है वो आगे जाके जब वो दूसरी जगह कण को छोड़ता है तो उस कण को जो है बिखरा देता है जो है। उसके बाद बिखराने के बाद जो है वहाँ पे कण एक स्थान से दूसरे स्थान जो है उत्परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। <coughs> तीसरा हमारा है निलंबन। इस प्रकार की क्रिया में मृदा के 0.05 मिलीमीटर 0.1 मिलीमीटर आकार के कण एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं। वायवीय मृदा क्षरण में भार के अनुसार मृदा का 3 से 4 प्रतिशत तक भाग इस प्रकार से क्रिया द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है कि इस प्रकार की क्रिया में मृदा के कण वायु के द्वारा वातावरण में भटकते रहते हैं और सैकड़ों हजारों मील की दूरी तक स्थानांतरित होते रहते हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों, जो हमारा निलंबन है उसमें जो जब वायु का दबाव सबसे ज़्यादा अगर होता है तो वहाँ पे जो कण जो है वो वहाँ के वातावरण में जो है मिश्रित हो जाते हैं और उसके बाद वो कई हजारों और सैकड़ों जो है मील के दूर जहाँ पे वो वायु जो है या वहाँ का वातावरण या वायुमंडल ठंडा या धीमी होता है वहीं पे वो कण जो है स्थिर हो जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। वायवीय मृदा क्षरण के रूप, टाइप्स ऑफ Wind Erosion. वायवीय मृदा क्षरण के विभिन्न प्रकार के रूप हैं। पहला जो है हमारा है एब्सोल्यूशन। मृदा क्षरण का यह रूप कैल्शियम युक्त मटियार व महीन बालू भूमियों में पाया जाता है। इस वृद्धि में मृदा कणों पर वायु का दबाव सीधा दबाव पड़ता है, जिससे मृदा कणों में गति पैदा होती है। फलस्वरूप हल्के मृदा कण हवा में उड़ जाते हैं और भारी कण उसी सतह पर विस्फोटन द्वारा स्थानांतरित होते हैं। मतलब एब्सोल्यूशन का मतलब ये है कि जो हमारी मटियार मिट्टी होती है और महीन बालू मिट्टी होती है, जब यहाँ पे वायु का वेग और दबाव सीधा पड़ता है तो वो जो है, जो, अ, वहाँ के छोटे-छोटे कण हैं, महीन कण हैं, वो वायुमंडली जो है हवा में मिश्रित हो जाते हैं और वो आगे चल के जो है काफ़ी दूरी है, सैकड़ों दूरी पे जो है जाके स्थानांतरित होके वहाँ पे एकत्रित हो जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। दूसरा हमारा है एक्सटेंशन। ठीक है, इस प्रक्रिया का वायुमंडलीय मृदा क्षरण मोटे और भारी कणों वाली बलुई भूमियों में होता है। वायु का दबाव इन कणों को नहीं उठा सकता। भारी तूफानों द्वारा ही इस प्रकार की भूमियों में मृदा क्षरण होता है। एक्सटेंशन जो, आ, आ, टाइप्स है, इसमें जो है जो इसके कण होते हैं वो काफ़ी भारी होते हैं, मतलब बड़े कण होते हैं, उनका घनत्व बहुत ज़्यादा होता है, इस वजह से ये कुछ ही दूरी पे जो है स्थानांतरित होते हैं। ठीक है, आगे जो है डिटसन।
डिटसन जो है, तीसरा जो हमारा है, जोत के अंदर कई भूमियों का जिन क्षेत्रों पर मेड़ बनी होती है इस प्रकार का क्षरण पाया जाता है। मेड़ के कण फिसल फिसल कर नीचे नालियों में एकत्रित होते रहते हैं। मतलब अगर किसी भी, आ, प्लॉट का अगर मेड़बंदी आपने किया है तो वहाँ पे छात्रों जो है, जो वहाँ पे जो कण है वो फिसल के जो है वो नाली में जाके एकत्रित हो जाते हैं। ठीक है, जो वायु क्षरण जो है अपरदन सबसे ज़्यादा वहाँ पे प्रभावी होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। एफ्लेशन चौथा जो हमारा, आ, इरोजन होता है, इस प्रकार के क्षरण में मृदा के महीन कण जिस क्षेत्र में उड़ते हैं वहां से उड़कर अन्य क्षेत्रों में एकत्रित होते हैं। जिन क्षेत्रों से कण उठाए जाते हैं और वहां जहां पर जमा होते हैं उनका आपस में सैकड़ों मील का अंतर होता है और मृतका और साध सिल्ट के कणों का ह्रास इस क्रिया द्वारा सबसे ज़्यादा होता है। मतलब जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है महीन, अ, कणों का जो है एक तरीके से अगर अपरदन हो रहा है तो वहाँ पे जो हमारा क्या कहते हैं सिल्ट और क्या कहते हैं मृतिका जो मिट्टी है जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे आस्था-, स्थानांतरित होने के कारण वहाँ की जगह को वो खाली कर देते हैं, जिससे वहाँ पे वायु अपरदन सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। एब्रेशन, ठीक है, ढेलेदार खेतों में इस प्रकार का क्षरण पाया जाता है। हवा के प्रभाव से ढेले घिसते रहते हैं। इस प्रकार के क्षेत्रों में कणों की गति उत्परिवर्तन के द्वारा बढ़ती है। मतलब कहने का अर्थ यह है जो हमारा उत्परिवर्तन है, जो हमने आपको बताया पहले जो है कि वहाँ पे जो आ, क्या कहते हैं उत्परिवर्तन वायु क्षरण का जो प्रक्रिया हो रहा है, जो तीन हमने स्टेप आपको बताया कि आ, वहाँ पे जो है एब्रेशन में जो है ये उत्परिवर्तन सबसे ज़्यादा जो है प्रक्रिया अपने प्रभाव को डालता रहता है। जहाँ पे क्या कहते हैं खेतों में जो ढेले, जैसे जुताई आपने किया वहाँ पे बड़े-बड़े ढेलों का आकार बन जाता है, तो वो जो है वहाँ पे उत्परिवर्तन के द्वारा वो धीरे-धीरे जो है कणे घिसते रहते हैं, वो एक स्थान से दूसरे स्थान अपना आना जाना उनका लगा रहता है। ठीक है, आगे जो है वायवीय मृदा क्षरण को नियंत्रित, Wind Erosion कंट्रोल। मैदानी भागों की मृदाएं पहले प्राकृतिक वनस्पति से आच्छादित थीं, अतः वायु द्वारा मृदा का क्षरण कम हो पाता था। लगातार सूखे की परिस्थिति में रहने पर वनस्पति आच्छादन के कारण वायु मृदा क्षरण नहीं हो पाता था, क्योंकि वनस्पति से वनस्पति के विभिन्न अंग, पत्ती, शाखाएं, तना आदि भूमि पर गिरकर आवरण का रूप भूमि को प्रदान करते हैं, जो भूमि की सतह पर कृत्रिम आवरण का कार्य व जीवाश्म पदार्थ की मात्रा बढ़ाकर मिट्टी के कणों को आपस में बांध कर रखने की क्षमता बढ़ाकर मृदा को वायु क्षरण से रोकती है। वायवीय मृदा क्षरण को नियंत्रित करने के लिए निम्न बातों पे प्रबंध मुख्य रूप से किया जाना चाहिए। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर हमें वायु अपरदन अगर रोकना है तो जो हमारी जो क्या कहते हैं अपरदन हो रहा है जो हमारे ऊपर के सरफेस का, वहाँ पे जो वनस्पतियों का आच्छादन है, जो वनस्पतियाँ ढकी हुई हैं, वो जो है वहाँ पे वायु अपरदन बहुत ही कम होता है छात्रों। ठीक है, आगे चलते हैं। जो हमारा अपरदन कंट्रोल, वायु अपरदन कंट्रोल का जो विधियां हैं वो हम आपको बतला रहे हैं। जैसे मृदा धरातल के नज़दीक वायु वेग को कम करना, फिर दूसरा हमारा मृदा कण के समूह का आकार बढ़ाना, फिर तीसरा हमारा भूमि की सतह को नम रखना। फिर उपर्युक्त बातों को ध्यान में रखते हुए वायु द्वारा मृदा क्षरण को रोकने की विधियां निम्न प्रकार से हैं, जो आगे हम बतला रहे हैं आपको। जो पहला हमारा है विभिन्न कृषक क्रियाएं जिनके द्वारा वायु मृदा क्षरण को कम किया जा सकता है। जो पहला हमारा है फसल चक्र में हरी खाद वाली फसलों का उपयोग करना चाहिए। ये फसलें मृदा में उसकी उर्वरता, कणों के आकार व नमी की मात्रा को बांधे रखने में सहायक होती हैं। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों, जो हमारा फसल चक्र है उसमें जो है हरी खादों का उपयोग करने से जो है जो हमारे मिट्टी के कण हैं उसे जो है वो जो है बांधे रहती है, फिर वहाँ पे वायु अपरदन बहुत कम होता है। ठीक है, आगे जो है हल्की भूमियों में परती नहीं छोड़ना चाहिए। जो हमारी हल्की भूमियां हैं उन्हें परती कभी नहीं छोड़ना चाहिए। ठीक है, फिर तीसरा हमारा है भूमि में बहुवर्षीय घासों का विकास लाभदायक है। मतलब जो प्लॉट खाली हैं वहाँ पे बहुवर्षीय फसलों, मतलब बहुवर्षीय जो घासें हैं उन्हें जो है उगाना चाहिए, जिससे वहाँ पे वायु का अपरदन कम होता है। ठीक है, आगे चौथा हमारा है मिट्टी को फसलों को पैदावार के लिए भुरभुरी नहीं करना चाहिए, जुताई हवा के विपरीत करनी चाहिए। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी खेत की मिट्टी है उसे ज़्यादा भुरभुरी नहीं करना चाहिए। और क्या कहते हैं, जो अगर आप जुताई कर रहे हैं तो हवा के विपरीत दिशा में करना चाहिए। ठीक है, उसके बाद फिर पांचवा जो है फसल चक्र में दो दालों वाली घासों को सम्मिलित करना चाहिए। फिर छठा जो है वायु के विपरीत पट्टीदार विधि से फसल उगाना लाभदायक है। अवरोधी फसलों की पट्टियां न्यून अवरोधी पट्टियों में काम आती है। ठीक है, अगर वहां पे वायु अपरदन हो रहा है तो वहां पे पट्टीदार जो है फसलों को अवरोधी के रूप में उगाना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। खड़ी फसल में डंठल आदि पॉलीथीन का कृत्रिम आवरण लाभदायक होता है। फिर उसके बाद फसल की कटाई करते समय अगर संभव हो तो अधिक से अधिक जड़ तना खेत में ही छोड़ना चाहिए। फिर उसके बाद मेड़बंदी करना चाहिए। फिर उसके बाद फसलों की कतारें वायु के विपरीत दिशा में खेत में बोनी चाहिए। फिर इसके अतिरिक्त चूंकि इन क्षेत्रों की मुख्य समस्या मृदा में नमी का संरक्षण करना भी है, अतः शुष्क खेती के मुख्य सिद्धांत ध्यान में रखकर खेती करनी चाहिए। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जहाँ पे अगर नमी जो है कम है खेतों में हमारे जो है छात्रों, तो वहाँ पे जो है हमें नमी बरकरार रखना चाहिए। उसके द्वारा जो है वायु अपरदन बहुत कम होता है, क्योंकि जब वहाँ पे नमी रहेगी तो मिट्टी के कण वो जो है वो आपस में एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, ठीक है, वहाँ पे वायु अपरदन नहीं होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। वायु अपरदन जो पवन अपरदन है, इस प्रकार के अपरदन में वहाँ होता है जहाँ की भूमियाँ मुख्यतः समतल, अनावृत, शुष्क, रेतीली, मृदा ढीली, शुष्क, बारीक, दानेदार होती हैं। साथ ही वहाँ पर वर्षा की कमी, हवा की गति अधिक, जैसे रेगिस्तान के क्षेत्र जो है। ठीक है, ऐसे क्षेत्र जहाँ पे क्या कहते हैं समतल ज़मीनें नहीं हैं, ढलान की ज़मीनें हैं और वहाँ पे नमी की मात्रा कम है, तो वहाँ पे जो है शुष्क एरिया है, तो वहाँ पे जो है वायु इरोजन सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, जो कि ये ज़्यादा अगर देखा जाए जो है एग्जाम्पल के तौर पे जो है रेगिस्तान का एरिया। ठीक है, आगे चलते हैं। मरुस्थलीय सीमांत क्षेत्रों में पवन अपरदन को नियंत्रित करने के लिए वृक्षारोपण एक प्रभावी प्रयास है। अगर मरुस्थलीय क्षेत्रों में अगर वायु इरोजन को अगर रोकना है तो वहाँ पे वृक्षारोपण होना बहुत ही अति आवश्यक है छात्रों। ठीक है, आगे चलते हैं। मरुस्थलीय क्षेत्रों में सीमावर्ती भागों में वृक्ष लगाकर रेगिस्तानी रेत को खेत में जमने से रोका जा सकता है। इस तरह मरुस्थलीय क्षेत्रों की वृद्धि पर अंकुश लगाया जा सकता है। मतलब कहने का अर्थ यह छात्रों कि अगर मरुस्थलीय क्षेत्रों में अगर वृक्षारोपण किया जाए तो वहाँ पे जो है जो रेगिस्तान का एरिया है उसे धीरे धीरे जो है खेत में परिवर्तित कर दिया जाएगा। फिर वहाँ पे जो है क्या कहते हैं वायु अपरदन की प्रक्रिया सबसे कम हो जाएगी। ठीक है छात्रों, यहाँ पे ये टॉपिक आपका छात्रों समाप्त होता है। अगली टॉपिक के साथ हम यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे उपस्थित होंगे छात्रों। सभी छात्रों को धन्यवाद।